हलो एव्रिवन एंड वेलकॉब बैक तो यूजी सनेक मैं डॉर गाइज आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं एनालेसिस करेंगे 27 अगरस्त को हुए सेगंड शिफ्ट का आज के इस वीडियो लेक्चर में ने उन टॉपिक्स को उन कोशन को डाल दिया है जो इस्टोरेंस न किसी टैइंग को फू... dåनों एक सांथ उस टैंग को फिल करने में कितना टाइम लेंगे। इस तरीक के कोशन था? एक जै से या कि किसी भी चीज का डीजाइन का मतलब यह होता है कि आप पहले से plan कर ले तो, कि किस तरीके से आप काम करने वाले हुई, जिसे मैंने मार्णिंग में भी आपको एक एक क्ञापल दे कर समझाया था कि जब आप एक घर बनाते हो, तो घर को आप डिजाइन देते हो पहले, कि हम यहाँ पर फ्रेंट में एक हॉल बनाएंगे, दो रूम बनाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर हमारा किचन होगा, यहाँ पर बैलकनी होगी, इस तरीके से आप एक complete तरीके से डिजाइन बनाते हो, then उसके बाद construction स्टार्ट करते हो तो यहाँ पर सेम वैसे है, research design का मतलब है कि पहले आप plan कर लिए तो एक framework होता है, जो guide करता है हमें कि किस तरीके से हमें काम करना है, और उसके बाद हम complete, उस blueprint को follow करते हुए, हम हर तरीके काम करते हैं, starting लेकर के end तक, तो simple words में यही आपका research design होता है, और इसी के उपर आज देखो, इसकी full form होती, modern language association, तो मैं आपको basically समझाओगा कि किस तरीके सा हम citation करते हैं, किस तरीके से इसकी referencing होती है, तो format of four citation गया होता है, सबस्वेल, starting में हम last name लिखते है, author का, first name बाद में आते है, then title of collection आता है, then edited by, किसका नाम है, editor, publisher, year and page range of entry, तो citation example given है, author का name, जैसे author का last name जो हो है, then first name है, title of, ऐससे हो गया, मतलब जो भी आपके title है book का, या फिर जो भी आप publish करें, उसके बाद title of collection आते हैं यहाँपर, उसके बाद आगा किस ने एडिट किया है, फिर publisher का name, then उसके बाद यहाँपर year, then page number, I mean किस जगा पे जो है, वो, चीज मिलेगी, किस particular ची आइडिया हो गया, आपका typhide fever हो गया, cholera हो गया, बर्तलिजम हो गया, जडिया हो गया, लैप्तॉस फीडस, लैप्तॉस हो गया, तो इसके इस तरह के जो बीमारिया होती हो आपकी पानी से होती है, और यह इसके उपर भी आज की exam question पूच्छा हुआता, morning में यह पूच् से किसकी वज़ा से होता है, वायरस की वज़ा से या बैक्टीरिया की वज़ा से, या किसी की वज़ा से होता है, तो इसका सिंपल सांसर यह था, morning वाले question पानी की वज़ा से होता है, चलिए आगे बढ़ते है, cyber security पे question पूच्छा हुआ था, आज की exam में, number system पे question था, जिसम पाली वीडियो आ जाएगे, तो इस वीडियो का आप देख सकते हो, exam में जाने से पहले, आगे बढ़ते है guys, इसके लाबाव वैब 2.0 question पूच्छा हुआ था, आज की exam में, तो वैब 1.0 जो था, वह 902 जार पास तक चला, इसमें basic HTML हो गया, इकावर्स, जावा, जो स्टा ग्लोबल इंटरनेट एक्सेज हो गया, वैब एप्स हो गया, data monetization होने लग गया, वैब 3.0 जो हमारा future है, भावश्य है और इसी पर हम डिपैंड करता है, जैसे artificial intelligence हो गया, हमारा metaverse हो गया, blockchains हो गया, semantic web हो गया, तो इस तरह की जो चीज़े हैं, वह आपको पर देखने को बिलती है, तो इस से related question था, वैब 2.0 पर, three hours of from environment जो आपको question हो था, reduce, reuse and recycle को question पुछा होता है, exit question यार नहीं है, बढ़ इस topic के ओपर आज की exam में question पूछा होई है, आगे बढ़ते है guys, question पूछा हो था, fallacies के उपर, तो fallacies का जो topic है, वो मैंने आपको अपनी marathon वारी class में करवाया हुआ है, और आज भी इस marathon से 10 से 12 कोश्चत देखने को मिले है, तो इसलिए guys, काफी important class है आपके लिए, आप सभी के लिए, जिलोंने marathon नहीं देखी है, हर shift में, हर exam में, इस marathon से topic जो है, आपकी exam में बढ़ रह fallacies मैंने इसमें cover करवाया है, इसके लाब आप 2.2, 3.2 यह भी मैंने इसके अंदर cover करवाया हुआ है, तो काफी सारी जो चीज़े है मैंने इस marathon में cover करवाया हुए, make sure आप इस marathon को जरूर देखें, exam में जाने से पहले, हाँ, यह जो आज की exam में semantic barrier पर question बना और semantic barrier भी मैंने आपको इसके अंदर cover कर रहा हुए है, तो बहुत ही important class है, आप सभी के लिए इस marathon का लिंक में इसी वीडियो के description box and comment box में देखेंगा, इसको exam में जाने से पहले जरूर देखेंगे आप, question पूछा होता है, semantic barrier के ओपर, semantic barrier जो होते हैं, badly expressed message हो गया, symbols हो गया, faulty translation and clarified assumption, technical jargon, body language या gesture decoding में गलती हो जाना है, इसको हम semantic barrier की category में डालता है, तो इससे related question आपके आज के shift में पूछा हुआता है, second shift में, इसके लाबा guys, organizational barrier हो गया, cultural barrier हो गया, इसके ओपर भी question था, तो आप यहाँ पर देख सकतो organizational barrier में, organizational policy किस तरगी किये हैं, वो भी barrier बनाती ही, communication में, तो चीज़े हैं, आपके organizational barrier में आती हैं, इसके ओपर भी question था, आज की exam में, काहूत software पर आज की exam में question पूछा हुआ था, तो काहूत software जो है, वो आपका एक game based learning platform है, जो मैं college में teaching कर रहा था, तो मैं भी अपने students को काहूत का use करके, financial management हो गया, उस टाम पर GST, नय नय आया ता market में, तब मैं 2018 से मैंने teaching करने स्टार्ट किया था, college में, तो उस टाम पर मैं भी आउट software का use करता था, students को game play कराने में, क्यूंकि जब आप learning को fun बना देते हो, fun तरीके से सिखाते हो, तो बच्चे और अच्छे सीखवाते हैं, तो उस टाम पर GST से related मैं काभी सरे students को quiz दिया करता था, तो इसे से related आज की exam में आप से कुशन बुचा बाता है, और यह quiz related आपका software online website है, Mentimeter से कुशन था, यह भी आप एक learning tool है, so Mentimeter is tool that allows users to create interactive presentation that include polls, quizzes and other interactive elements, यह भी आपके learning or teaching tool है, जिसका उस होता है, learning management system की पर कुशन पुच्छा बाता है, it is a software application that helps organization plan, deliver and track training and educational program, LMS can be used by companies and educational institutions in many industries, including software financial, services manufacturing, healthcare and more, तो guys basically, इस system का जो है, use किया जाता है, manage करने में, क्यूंकि नाम देख आपको पतशलों को management system है, तो इसका हम लोग यूज करते हैं, चीज़ों को manage करने में, educational field में, five year plan पे question था, NEP 2020 पे question था, और मैंने अपने marathon में NEP 2020 कवर करवा रखी है, आइन से अट उनिवेस्टी पे question था, स्वयम प्रभा पे question था, मैंने स्वयम प्रभा दोनों कवर कर रहा हुए है, अपनी marathon class में, तो स्वयम प्रभा इस नेम गया देट, आइन गिवन तो group of 40 DTA channels, जोग टेली कास्ट करते हैं, अगर आप एक्जाम देतो वोकस्ट करने के बाद, इसके लावा है, पूच्छा हुआ था, आज की एक्जाम में profit and loss topic भी cover करवाये वहाँ है, इसी एक्जामपल एंड प्वेंड आपको मैंने काफी डीटेल में संधाइबाए। एक्स्परीमेंटल रिसर्च्च्ट पे करते हुए एक variable को ताकि दूसरे variable को उसका असर दिख पाया है है ना और यह होता है आपका experimental research और इसके उपर question मना था तो यह था अब देखो guys आप quick revision करना चाहते हुए तो मैं आपको यह suggest करूँ कि आप क्लास को जरूर देखें exam में जाने से पहले यहां पर मैंने केवल और केवल टॉपिक सी कवर करवा हुए हैं यह आपकी exam में जाने से लगए अगर आगर आपको देख लेगते हो तो यह आपके लिए game changer सा भी दूसकती क्लास क्योंकि मैंने इस क्लास में काफी इंपोर्ण टॉपिक कवर करवा रखें में इस क्लास को जरूर देखें इसका लिंक के मैं डिस्क्रिप्शन वॉक्स को देखें दूगा अगरा दिसंबर 2014 की त्यारी करें तो अपने विनर बेच्च 3.0 स्टार्ट किया है अभी पि पढ़ाने को मैं इदर दर चीज़े भी पढ़ा सकते हूं जैसे की चीज़े कवर की जाती है बड़ मैं आपको कूदा पढ़ाता हूं जो की एक्जाम के बंटर्व्यू से कर सकते हैं अब उसको भी अवेल कर सकते हैं ताकि टाइम से आपका कोर्स फिनिश हो आपकी जो रिवीजन है वो मल्टीबल टाइम हो पाए और आप एक्जाम में अच्छा है स्कॉर करता हैं कि गिवा रो प्रप्के प्रवाच ने प्रड़ पूट्र। प्रवाच धिए गयुच ऑनकी प्रवाच प्रवच से जाए आप लिए विए आफ धाड़ विद पी अच्छा थाम एतबाइ पास्टों एक ने क्यों ए पीक्ष गूच्ट्ट गभच